Hello friends, good morning to all of you. So I welcome you to the Study Tech channel. So so, आप लोग सबको ही जानते हैं कोविड नाइन्टीन का नया वेरिएंट आया है, that is Omicron. उसके केसेस बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ होने लगे हैं हमारी कंट्री में, और आपको क्या कुछ प्रिवेंशन, क्या कुछ प्रिकॉशन रखना पड़ेगा, हम सब कुछ इस वीडियो में डिटेल से डिस्कस करेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आर टी पी सी आर की कुछ न्यू इंस्ट्रक्शन आए हुए हैं फॉर मेजर सिक्स एयरपोर्ट, छः एयरपोर्ट कंट्री में उनके लिए इंस्ट्रक्शन आए हुए हैं, तो वो भी आपको जानना जरूरी है कि क्या इंस्ट्रक्शन है। ओके, सो वीडियो भी काफ़ी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, सो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और लास्ट तक देखिएगा। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओके, सो चलिए डिस्कस करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन पर लिखा हुआ है eight fresh cases of Covid Omicron variant, national tally rise up to one fifty three. Okay, आठ न्यू फ्रेश केसेस आए हुए हैं कोविड ओमिक्रॉन के और it's rise up to one fifty three तक पहुंच गया है। ठीक है, आप सभी को पता है गाइस कि ओमिक्रॉन कहाँ से डिटेक्ट हुआ था, that is detected from South Africa. South Africa से ये डिटेक्ट होके अदर ऑल कंट्रीज़ में स्प्रेड हो गया, like such as Sri Lanka, India और भी मलेशियंस कंट्रीज, ठीक है, उनमें क्या हो गया ये और ये बट गया है। ठीक है, सो बहुत ज़्यादा वेरिएंट कुछ अपना रूप दिखा रहा है। सो फिर से केसेस कुछ उसी टाइप से नहीं आने लगे, उसके लिए हमको बहुत कुछ प्रिवेंशन प्रिकॉशन लेने की ज़रूरत है। तो सरकार के द्वारा एक अभी नया इंस्ट्रक्शन पास किया गया, that is Omicron threat को लेकर, जिसमें बताया गया कि इसके अंदर प्री बुकिंग, R T P C R की प्री बुकिंग कराई जाएगी जो भी इंटरनेशनल फ्लाइट बुक किए हैं from the outside this country, जहाँ से ये थ्रेट हो रही है कि हाँ यहाँ से आने के चांसेस हैं, वहाँ से छः एयरपोर्ट फ्रॉम टुडे, आज से लेकर छः ऐसे एयरपोर्ट है जहाँ पर R T P C R mandatory कर दी गई है, उसके लिए प्री बुकिंग स्टार्ट कर दी गई है ऑनलाइन। वो भी मैं बताऊंगा कि कैसे ऑनलाइन होगा। ठीक है, वीडियो को आप पूरा लास्ट तक देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके लिए। ठीक है, तो आर टी पी सी आर कैसे करना है वो भी इस वीडियो में आपको बताऊँगा मैं। ओके, सो वो पहले मैं बताता हूँ कि वो कौन से छः मेजर एयरपोर्ट हैं जो आज से जहाँ पर R T P C R mandatory होगा। तो ठीक है, ये है मेजर सिक्स एयरपोर्ट्स जहाँ पर R T P C R mandatory कर दी गई है, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, बेंगलुरु एंड हैदराबाद। ठीक है, ये क्या है, सिक्स मेजर मेट्रो सिटीज़ है हमारी कंट्री के, यहाँ पर आपको प्री बुकिंग करनी पड़ेगी for this R T P C R. Okay, और इसके अंदर कुछ ऐसे चीज़ें लेके आ गई है कि जहाँ पर बताया गया है कि अगर ऐसा कुछ देखा जाए कि विदाउट हैसल फ्री कोई भी पैसेंजर को ज़्यादा दिक्कत ना हो, ठीक है, सो उस टाइप से यहाँ पर अगर प्री बुकिंग कर रहे हैं ऑनलाइन के थ्रू तो वहाँ पर कनेक्शन अच्छा होना चाहिए, ठीक है, ज़्यादा वहाँ पर डिफ़िकल्टी ना आए। और अगर ये ज़रूरत पड़ी कि इस रूल को हम लोग और अदर एयरपोर्ट तक एक्सटेंड करना पड़ा तो हम ये ज़रूर करेंगे। ओके, तो इससे बात की गई है। आप यहाँ पर देख सकते हैं आर टी पी सी आर को मैंडेटरी कर दिया गया है मंडे से mandatory, okay, for the pre booking. And इस, इसको, इसका प्री मैंडेटरी करने का रीज़न एक ही है, बस ओमिक्रॉन का थ्रेट, क्योंकि ओमिक्रॉन अपना बहुत ही ज़्यादा खतरनाक रूप दिखा रहा है। ठीक है, सो उस टाइप के केसेस ज़्यादा इंक्रीज ना हो, इसलिए गवर्नमेंट के द्वारा ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन पास आ, वो पास किया गया है, ठीक है, गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आर टी पी सी आर की प्री बुकिंग कैसे करना है इंडिया में, ठीक है। सो, पहले तो इसमें आपको जाना पड़ेगा कहाँ, ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करना पड़ेगा, ठीक है। जहाँ पर इसमें लिखा है इंटर, देखिए visit the official website for the international airport of the city you are travelling to and for convenience here is the ones Delhi, Mumbai and Kolkata, ठीक है। आप विजिट कीजिए ऑफिशियल वेबसाइट पे, वहाँ पर क्या करना है आपको, look for the option book COVID nineteen test on the top panel, ठीक है। उसके ऊपर टॉप पैनल पे आपका लिखा होगा बुक कोविड नाइन्टीन टेस्ट के लिए आपका बुकिंग के लिए ऑप्शन दिया होगा, वहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा। फिर नेक्स्ट पे क्या आएगा, तीसरे पे, नेक्स्ट पे सिलेक्ट टाइप में क्या होगा, in this case international arrival करके वहाँ पर ऑप्शन आएगा, तो वहाँ पर आप लिख सकते हैं कि मैं इंटरनेशनली इस स्टेट से, इस कंट्री से बिलोंग करता हूँ, यहाँ से आ रहा हूँ। उसके बाद आप अपना personal detail such as name, email, mobile number, Aadhaar number, passport number, address, appointment date, time slot, सब कुछ आपको उसके अंदर अपना पर्सनल डिटेल सब कुछ मेंशन करना पड़ेगा। Okay, after that fifth stage आएगा कि after entering all details select the type of test in case of R T P C R through rapid rapid P C R testing is available, ठीक है। मैं आपको बता दूं कि एयरपोर्ट्स पे अगर आप प्री बुकिंग करके टेस्ट को अवेलेबल कराइएगा तो आपको कम कॉस्ट में, मतलब कि बाहर अगर कराते हैं तो साढ़े तीन हज़ार के आसपास लग जाता है, लेकिन अगर एयरपोर्ट पे प्री बुकिंग करके कराइएगा तो वो पाँच सौ में अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। So it's a good method कि हाँ यहाँ पर हमारी कंट्री में कुछ इस टाइप का होना चाहिए, R T P C R airport पर प्री बुकिंग करनी चाहिए जो भी इंटरनेशनल आ रहे फॉरेन कंट्रीज से जो भी आ रहे हमारी कंट्री में, ठीक है। और हमारी कंट्री में भी इस थ्रेट से बचने के लिए हमें हमारे पास दो वैक्सीन है, दैट इज़ Covishield और Covaxin. बहुत ही अच्छी वैक्सीन है गाइज, आप सभी को पता है कि इन दोनों का महत्व बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस हो गया है, ठीक है। सो हमारी जो इंडिया की आबादी है 140 करोड़ के आसपास, तो उसको क्या करना है, पूरी आबादी को अभी मैं हम बताएं तो अभी आधा छोड़िए, आधा का आधा का आधा भी नहीं, वन थर्ड भी नहीं हुआ अभी आबादी को हमारी वैक्सीन लगे हुए, ठीक है। सो आपको क्या करना है, Covishield और Covaxin हमारी इंडिया के दो बहुत ही होनहार वैक्सीन है जिस पे आपको भरोसा करना पड़ेगा, ठीक है। और ये बहुत, मानिए मेरी बात, ये बहुत अच्छी वैक्सीन है जिस पे अपना असर, जिस इंसान पे इसके जो दो डोज लग जाते हैं तो अपना 90 से 95% की एफिशिएंसी दिखाती है, ठीक है। और इसको रोकने का, कोविड नाइन्टीन को रोकने का बहुत ही ज़्यादा इसमें क्षमता है, ओके। वहीं अगर आप बात करें कि फाइज़र वैक्सीन, जो रशियन मेड वैक्सीन है फाइज़र वैक्सीन, वहाँ की उसके बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट्स हैं, तो खुद की कंट्री की वैक्सीन पे भरोसा कीजिए, ना कि अदर की कंट्रीज़ पे, ठीक है। भरोसा है तो अलग बात है, लेकिन हाँ देखिए आप खुद की कंट्री की वैक्सीन पर भरोसा कीजिएगा तो आपको ज़्यादा प्रॉफिट वहाँ देखने को मिलेगा, ओके। सो हमारी कंट्री के दो वैक्सीन बने हुए, दैट इज़ Covaxin और Covishield. So I just request all of you guys to please vaccine आप लोग लीजिए ताकि आपके परिवार की लाइफ, आपकी लाइफ सेफ और सिक्योर हो, ठीक है। सो आज के लिए बस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching our video, thank you and have a nice day. Tata, bye bye.